हेलो गाइस, हम एक नए टॉपिक को डिस्कस करने जा रहे हैं। ये कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी का जो सेकेंड ईयर का पेपर है, नॉलेज एंड curriculum. इसमें यूनिट सेकंड का लास्ट टॉपिक है, a study of secularism, nationalism and universalism, universalism and their inter relationship with education. इसको डिस्कस करेंगे बच्चे कि यूनिवर्सलाइजेशन क्या है, क्या है, secularism क्या है और nationalism क्या है। secularism जिसको हिंदी में क्या कहते हैं, धर्मनिरपेक्षता। धर्मनिरपेक्षता का क्या अर्थ है कि एक ऐसा स्टेट जो किसी भी धर्म को तवज्जो नहीं देता, मतलब वो उसके वो सिर्फ सिटीजन्स को एज सिटीजन देखता है, उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि उसका जो सिटीज़न है वो कौन सा रिलीजन फॉलो करता है। जैसे कि हमारा देश इंडिया कैसा कंट्री है, एक सेक्युलर कंट्री है। सेक्युलर कंट्री मतलब धर्मनिरपेक्ष है, कितने धर्मों के लोग हमारे यहाँ रहते हैं, तो सरकार किसी एक धर्म विशेष को तवज्जो नहीं देती और वो जो है उसके लिए सभी धर्म बराबर है। यानी कि जो कॉन्स्टिट्यूशन है, हमारा जो संविधान है, उसके सामने सभी धर्म बराबर हैं, सभी धर्मों को मानने वाले उसके सिटीजन, उसके नागरिक बराबर हैं। तो secularism क्या है, यूनिवर्सलिटी ऑफ स्पिरिचुअल वैल्यूज़। ये कहते हैं स्पिरिचुअल वैल्यूज़ जो है वो यूनिवर्सल है। किसी भी चीज़ को अगर गॉड को आपने पाना है, भगवान को आप मानते हो, तो वो उसको मानने के अलग अलग माध्यम हो सकते हैं। कोई हिंदू हो सकता है, कोई मुस्लिम हो सकता है, कोई क्रिश्चियन हो सकता है, कोई जैनी हो सकता है, कोई सिख हो सकता है, पर सब एक ही चीज़ की तरफ जा रहे हैं, वो है उस ईश्वर को पाने की तरफ। तो ये क्या कहते हैं कि भाई ऐसा नहीं है, अगर हम ये कहें कि secularism जो है वो धर्मनिरपेक्षता है, वो किसी भी धर्म को नहीं मानता, ऐसा नहीं है। वो किसी भी धर्म को मानने वाले लोगों के बीच भेद नहीं करता। सेक्युलर है कि भाई आप जो आप करना चाहते हैं वो करो। एक एक ऐसा स्टेट जो किसी भी धर्म को तवज्जो नहीं देता, किसी भी धर्म को सपोर्ट नहीं करता है, उसके लिए सभी धर्म को मानने वाले उसके नागरिक एक जैसे हैं, ऐसा कहा। फिर इसकी डेफिनेशन कैसे दी हुई है, a state which guarantees individual and cooperative freedom of religion. मतलब सबको अपना धर्म मानने की आज़ादी है, किसी पर भी धर्म जो है वो बाउंड नहीं है कि भाई आप इस देश में रहोगे तो आपको यही धर्म मानना पड़ेगा। It deals with an individual as a citizen. हर एक वो जो स्टेट है वो जो इंडिविजुअल है उसको एक सिटीजन की तरह, एक नागरिक की तरह देखता है, इररिस्पेक्टिव ऑफ his religion. उसे कोई फर्क नहीं पड़ता कि उसका जो धर्म है वो कौन सा है। Is not constitutionally connected to a particular religion. वो कॉन्स्टिट्यूशनली मतलब संविधान जो है वो किसी भी प्रकार से धर्म को, किसी एक धर्म को जो है नहीं मानता, उसके लिए सभी धर्म जो है वो बराबर है। Nor seek to promote any religion any और इंटरफेयर विद एनी रिलीजन, और ना ही वो धार्मिक कार्यों में किसी भी प्रकार के धार्मिक कार्यों में कोई हस्तक्षेप करता है। ऐसा स्टेट जो है उसे हम क्या कहेंगे, उसे हम secularism कहेंगे। यहाँ स्टेट से मतलब देश का है जिसको एक गवर्नमेंट गवर्न करती है, ठीक है। अब ये कैसे secularism जो है वो कैसे एजुकेशन को सपोर्ट करता है। स्पिरिचुअल होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि स्पिरिचुअलिटी हमें जो है एक अच्छा जीवन जीने में मदद करती है। तो अगर हमारे स्टूडेंट्स स्पिरिचुअल भी होंगे और उन्हें वो सब धर्मों का जो है इक्वल सम्मान करेंगे, उनका जो है उसके मानने वाले लोगों का सम्मान करेंगे, किसी के प्रति भेदभाव नहीं रखेंगे, तो ऐसे सिटीज़न देश की देश की तरक्की के लिए बहुत अच्छे हो सकते हैं। तो हम जब एज टीचर्स हमें secularism को बहुत इम्पोर्टेंस देनी चाहिए, क्योंकि अगर हम एक एज टीचर्स सेक्युलर सिटीजन्स को बनाने में अपनी हेल्प करेंगे अपने नेशन की, तो हम एक अच्छा स्टेट बनाने में जो है हमारे नेशन की मदद करेंगे और वो एक अच्छा वर्ल्ड सिटीज़न भी बनेगा। फिर दूसरा है nationalism. nationalism का मतलब हिंदी में क्या है? राष्ट्रवाद। राष्ट्रवाद से क्या कहना, क्या क्या मतलब है nationalism? Connection with rich heritage, मतलब हम हमारी जो पुरानी संस्कृति है, हमारा जो हेरिटेज है, समृद्ध संस्कृति है जो हमारी, उसके बारे में हम ज्ञान रखते हैं। राष्ट्रवाद मतलब मेरे जो, मेरा जो राष्ट्र है उसके प्रति मेरे प्रेम को मैं राष्ट्रवाद कहूँगी। या हर एक इंडिविजुअल जो उसका नागरिक है उसका अपने देश के प्रति अगर प्रेम है तो वो उसका राष्ट्रवाद कहलाएगा। It is a strong devotion to one's national patriotic feeling, मतलब उस नेशन के प्रति, जिस देश का वो नागरिक है उस देश के प्रति उसका प्रेम, उसका जो क्या कहते हैं डिवोशन जो है वो वो जो है वो क्या कहलाता है, वो उसका वो nationalism कहलाता है। वो पेट्रियोटिक फिल्म है, पेट्रियोटिक फीलिंग है, मतलब देशभक्ति की भावना जो है उसे हम क्या कहते हैं, nationalism कहते हैं। It is a loyalty, love and devotion toward one nation, one's nation. क्या है? It is loyalty towards, loyalty and love towards one nation. मेरे राष्ट्र के प्रति, किसी भी राष्ट्र के प्रति उस व्यक्ति का जिसका वो बाशिंदा है, जिसका वो नागरिक है, उसका जब उसके प्रति प्रेम है या डिवोशन है, उसे हम क्या कहते हैं, nationalism कहते हैं। इससे क्या आएगा nationalism से? जैसे सपोज मैं I am an Indian nation, तो मैं क्या है, आइडेंटिटी ऑफ सेल्फ, मेरी आइडेंटिटी, मैं अपने आप को कैसे, अगर मुझे कोई पूछता है तो मैं क्या बताती हूँ कि मैं भारतीय हूँ। अगर कोई कोरिया का रहने वाला है तो बताता है कि मैं कोरियन हूँ, पाकिस्तान का रहने वाला है तो बताता है मैं पाकिस्तानी हूँ। तो वो क्या है, आइडेंटिटी ऑफ सेल्फ, मेरी, मेरी अपनी जो सेल्फ है उसकी एक आइडेंटिटी है, वो किससे बनती है, nationalism से। फिर आइडेंटिटी ऑफ नेबरहुड, मेरे आसपास जो भी लोग हैं, जब हम कहीं जाते हैं, इकट्ठे होते हैं, तो हम ढूंढते हैं कि हमारे जैसे, हमारे देश के नागरिक हमें मिल जाए। तो आइडेंटिटी ऑफ नेबरहुड, मेरे आसपास के लोगों, मेरे, फिर हम नौ, जो है साउथ ईस्ट एशिया की बात करने लगते हैं, फिर इंडियन सब कॉन्टिनेंट की बात करते हैं, वो सब क्या चीज़ है, वो है आइडेंटिटी ऑफ नेबरहुड। फिर cultural identity of people of the nation. देखो हमारा देश, हम कहते हैं कि हमारे भंगड़ा है हमारे देश का, तो कल्चरल आइडेंटिटी है, कुछ नृत्य हैं, कुछ खान पान है, जो भी चीज़ें हमारा, हमारी संस्कृति से जुड़ी चीज़ें हैं, वो भी हमारे लिए आइडेंटिटी बनाती हैं। और वो कहाँ से आती हैं, वो सब चीज़ें किसको सपोर्ट करती हैं, nationalism को सपोर्ट करती हैं।
अब आप भी मानते होंगे कि nationalism का होना एजुकेशन में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि हम एजुकेशन से ही nationalism की भावना को अपने बच्चों में, अपने जो आने वाले सिटीजन्स हैं, नागरिक हैं, उनमें ला सकते हैं। फिर है यूनिवर्सलाइजेशन, यानी कि पूरा जो विश्व है, विश्ववाद, जो पूरा विश्व है वो एक जुड़ा हुआ है आपस में। वो कहते हैं globalisation means integration of economics, मतलब इकोनॉमिक एक्टिविटीज़, जो वाणिज्य संबंधी गतिविधियां हैं वो society and societies through cross country flow of information, मतलब एक दूसरे से सभी विश्व के सभी देश एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, चाहे वो वाणिज्यिक गतिविधियां हों, चाहे वो इंफॉर्मेशन की बात हो कि एक देश से दूसरे देश तक इंफॉर्मेशन जानी हो, चाहे वो आइडियाज़ की बात हो, चाहे वो टेक्नोलॉजी की बात हो, चाहे वो गुड्स की बात हो, सामान की बात हो, तो चाहे वो सर्विसेज की बात हो, चाहे वो कैपिटल की बात हो, चाहे फाइनेंसेस की बात हो, चाहे वो लोगों की बात हो, सब लोग एक दूसरे। अब हमारे देखो, हमारे देश से कितने सारे बच्चे विदेशों में पढ़ने जाते हैं, बहुत सारे लोग योगा सीखने हमारे यहाँ आ रहे हैं, बहुत सारे दुनिया के देशों से लोग हमारे यहाँ इलाज करवाने आ रहे हैं, हम बहुत सारी चीज़ों के लिए दूसरे देशों पर निर्भर हैं, बहुत सारे जो खाद्य पदार्थ हैं हम वो बाहर से लेते हैं, हमारे यहाँ जो चीज़ें होती हैं हम वो दूसरे देशों को देते हैं। तो इस तरह से जो विश्व है वो एक, एक छोटी सी जगह बन गया है जिसमें सब लोग आपस में मिलजुल कर रहते हैं। तो जब ये भावना हम सब में डेवलप हो जाएगी कि हम एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, पृथ्वी पर जितने भी देश हैं वो एक दूसरे से जुड़े हुए हैं और एक छोटा सा ग्लोबल विलेज है, तो हम उस चीज़ को क्या कहेंगे, ग्लोबलाइजेशन कहेंगे या विश्ववाद कहेंगे। तो ये तीनों कंसेप्ट थे, आपको समझ आ गए होंगे, I hope आपको समझ आ गए होंगे तीनों कंसेप्ट। और इससे रिलेटेड आप एक बार चैप्टर को रीड करेंगे तो आपको और अच्छी तरह से समझ आ जाएगा। अगर फिर भी कोई डाउट हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.